हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Alpha Monitor यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फैटी लीवर से छुटकारा पाने के लिए क्या खाएं और क्या नहीं खाएं। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी है वो प्राप्त हो सके। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए लीवर का स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी होता है। लीवर हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, क्योंकि लीवर हमारे शरीर में खाने को पचाने से लेकर पोषक तत्वों को स्टोर करने का काम करता है। साथ ही लीवर हमारे शरीर के गंदे पदार्थों को निकालने का काम भी करता है। लेकिन आजकल की लाइफस्टाइल और गलत खानपान की वजह से ज़्यादातर लोगों में फैटी लीवर की बीमारी देखने को मिल रही है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि फैटी लीवर की समस्या होने पर लीवर फेल होने का खतरा भी बढ़ जाता है। इसीलिए अगर किसी को फैटी लीवर की शिकायत की शिकायत है तो उसे अपने खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए और समय रहते इस बीमारी से छुटकारा पा लेना चाहिए। आइए जानते हैं फैटी लीवर की समस्या होने पर किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं फैटी लीवर की समस्या होने पर क्या खाना चाहिए। नंबर एक है ब्रोकली। फैटी लीवर की समस्या होने पर ब्रोकली का सेवन फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि ब्रोकली लीवर में फैट को कम करने का काम करता है। इसीलिए अगर किसी को फैटी लीवर की शिकायत हो तो उसे ब्रोकली का सेवन करना चाहिए। नंबर दो है लहसुन। फैटी लीवर की शिकायत होने पर लहसुन का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि लहसुन औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसीलिए लहसुन का सेवन करने से लीवर में मौजूद फैट कम होता है। नंबर तीन है अखरोट। अखरोट का सेवन फैटी लीवर की समस्या से छुटकारा पाने में काफ़ी मददगार साबित होता है, क्योंकि अखरोट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। नंबर चार है एवोकाडो। एवोकाडो का सेवन फैटी लीवर की बीमारी में काफ़ी लाभकारी साबित होता है, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी के साथ घुलनशील फाइबर भी होता है। इसीलिए इसका सेवन करने से फैटी लीवर की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। नंबर पाँच है ग्रीन टी। जिन लोगों को फैटी लीवर की शिकायत है उनको रोज़ाना एक कप ग्रीन टी का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें मौजूद तत्व फैटी लीवर की समस्या को कम करने में मददगार साबित होते हैं। नंबर छः है केला। फैटी लीवर की समस्या को कम करने के लिए केला खाना काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि केले में अनसैचुरेटेड फैट होता है, साथ ही इसमें मोनोसैचुरेटेड फैट और ओमेगा थ्री फैट भी होता है। इसीलिए केले का सेवन करने से फैटी लीवर की समस्या में काफ़ी हद तक छुटकारा पाया जा सकता है। नंबर सात सेब।
सेब का सेवन फैटी लीवर की समस्या में फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सेब में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो फैटी लीवर से छुटकारा पाने में मददगार साबित होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, फैटी लीवर की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप दलिया खा सकते हैं, क्योंकि दलिए में बीटा ग्लूकोन भारी मात्रा में पाया जाता है जो फैटी लीवर की समस्या को ठीक करने में मददगार साबित होता है। इतना ही नहीं, फैटी लीवर की शिकायत होने पर कॉफ़ी का सेवन भी फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें मौजूद कैफीन असामान्य लीवर एंजाइम की मात्रा को कम करता है। इसके अलावा दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हरी और ताज़ी सब्जियों का सेवन सभी को करना चाहिए और अगर आप फैटी लीवर से संबंधित समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप इस सब्जियों का सेवन अवश्य करें, हरी और ताज़ी सब्जियों का, क्योंकि सब्जियों में फाइबर और बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो लीवर संबंधी बीमारी से छुटकारा दिलाने में मददगार साबित होता है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं फैटी लीवर की शिकायत होने पर क्या नहीं खाना चाहिए। फैटी लीवर की शिकायत होने पर नमक का सेवन कम करना चाहिए। फैटी लीवर की शिकायत होने पर वाइट ब्रेड का सेवन काफ़ी हानिकारक माना जाता है, क्योंकि white bread high glycemic foods होता है, जिससे शरीर में ग्लूकोज का स्तर तेज़ी से बढ़ता है, इसीलिए इसका सेवन नहीं करना चाहिए। फैटी लीवर की शिकायत होने पर तली भुनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि तली भुनी चीज़ों में वसा भरपूर मात्रा में पाई जाती है, जो फैटी लीवर वाले मरीजों के लिए काफ़ी खतरनाक साबित होता है। फैटी लीवर वाले मरीजों को मीठी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे चॉकलेट, फ्रूट जूस, सोडा, इन चीज़ों में शुगर की मात्रा की मात्रा वो ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, ये था आज का मेरा वीडियो। यदि आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी दबा लें, ताकि आपको मेरे द्वारा आने वाले नए नए वीडियो सबसे।